ओम स्री गनेशा नमदोस्तो एश्टो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 मई रविवार के रासी फल के बारे में कि हादिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकार हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करत हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपनी दिन चरिया में और बहतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ संबंदों में आस्चर् आज आएगा दोस्तों आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और संबान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविदियों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्मार कर रहा है जो की भविस्ये में आपक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तों अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुने उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महत्पपूर्ण कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तों आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपने प्रतिवाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वे कारे प्रणाली पर ध्यान केंदरित रखें दोस्तों रिष्तेदारों का घर में आज आगमन होगा आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों आज वरिष्ठ तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्शन वे सयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा आपको आपके लक्षे से भटगा सकते हैं और किसी प्रकार का आर्थिक लुकसान और मान हानी की भी आज संभाव ना है विध्यारती अपनी पढ़ाई के प्रती और अधिक ध्यान केंदरित रखें आज खर्चों की बहुत अधिकता रहेगी इससे आर्थिक इस्तिती डग कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तों साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर्ज करने से उचित हल प्राप्त हो सकता है घर के बड़े बुजरगों की देखवाल में भी समय व्यतित करना आवशक है भूमी संबंदित कार कागजातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपने बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करें कोई पैत्रिक पत्ती संबंदित मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है विवेक और समझदारी से आप काम लें तो भैतर होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लवलाइट कैसे रहने वाली हैं दोस्तों परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में समय आज व्यतित ह प्रेम संबंदों में भी नजदी की आएंगी आपकी व्यस्तता के कारण जीवन साती का परिवार के लिए पूर्ण सहयोग रहेगा जिसकी वज़े से आपके आपसी संबंदों में काफी मधुर्त आएगी पती-पतनी के संबंद खुशनुमा रहेंगी सौपिंग और तरिन वातावरन रहेगा घर की छोटी-मोटी नकारात्मक बातों को नजर अंदाज करें इससे संबंदों में कभी कटूता नहीं आएगी और आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत रहेंगे दोस्तो बात कर लेते हैं जब कावेवेशाय केरियर क्या सा रहने वाला है दोस आज ज़्यादा रहेंगे प्रतिष्ट लोगों से अपने संपर्कों को आप और अधिक मजबूत करें उनके दोरा आपके वेवशाय में नए ओर्डर और अनुबंद प्राप्त हो सकते हैं सरकारी सेवारत व्यक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कार्य भार रहेगा आप अपनी योग्यता वे काबलियत द्वारा अपने प्रतिष्ठान में कुछ बदलाव लाने की कोशिस करेंगे और उसमें आप सफल भी रहेंगे कुछ नए जन संपर्क भी आज इस्थापित होंगे ऑफिस में बौस वे अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे वेवसायक गत गति विदियो को सुचारों रूप से चलाने के लिए करमचारियों के सुझाव को आप अधिक ध्यान में रखें जिससे आप बहतरीन निर्न ले पाएं दोस्तों नौकरी में आप अपने काम के प्रति किसी भी प्रकार की लापरबाई ना वरतें वेवसायक गति विदियों में सुधार आएगा करमचारियों के प्रति आपकी उदारता वे उत्तम व्यवार उनकी कारे चमता को और भी अधिक बढ़ाएगा दोस्तों साथी साथ कारे छित्र में आप सभी गति विदियों को सुचारों रूप से नियंतरित करेंगे अपनी कारे प्रणाली दूसरों क सामने जाहिर ना करें कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है नौकरी पेशा व्यक्तियों की उनके उचित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान महसूस हो सकती है इसलिए आप सैयमित दिन चरिया रखे इसके लिए दोस्तों आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजन योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तों हम आपको जी शुपाय को बताने जा रहे हैं इस उपाय को आपको रात तरी के समय करना है आपको यह उपाय रात को सोते समय करना है जैं दोस्तों आपको करना क् सुबा उठें इस नानादी से निर्वत्र होने के बाद इस दूद को किसी बबूल के पेड़ की जड़ में डाल दें या दोस्तो ऐसा करने से आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और भगवान शुरदेव का शिरवाद आप पर सदेव बना रहेगा या दोस्तो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद